Hi guys, welcome to Upsurge. दोस्तों, technical analysis में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसे हम कहते हैं गैप ट्रेडिंग। अगर आप Stock market में पिछले कुछ टाइम से ट्रेड कर रहे हैं या आप इसको स्टडी कर रहे हैं तो आई एम वेरी श्योर आपने gaps के बारे में सुना होगा। And do you know that there are so many gaps? और ये कॉमन धारणा जो हम सबके माइंड में है कि gaps फिल हो जाते हैं। दोस्तों, लेट मी टेल यू, ये बात सच है या नहीं है मैं यहां पर अभी दो मिनट के बाद आऊंगा, लेकिन first let me tell you that there are four different types of gaps. पहला कॉमन गैप, दूसरा ब्रेकअवे गैप, तीसरा रनअवे गैप और चौथा exhaustion gap. So common, breakaway, runaway और एग्जॉशन। वाइल कॉमन धारणा ये है कि gaps फिल हो जाते हैं, लेकिन लेट मी टेल यू सारे गैप फिल नहीं होते हैं। हाँ, 90% से ज्यादा गैप फिल हो जाते हैं, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि कौन से गैप फिल होते हैं, क्योंकि अगर आप किसी और गैप को चेस कर रहे हैं और वो इस कैटेगरी का नहीं है तो क्या पता वो फिल ना हो। अब देखिए दोस्तों, कुछ लोग ये कहते हैं कि 2017 में एक गैप बना था निफ्टी में, वो आज 2025 में फिल हो गया, तो हम इसे गैप फिल होना कहेंगे। While a lot of authors in technical analysis they believe कि इसको हम गैप फिल होना थोड़ी ना कह रहे हैं। अगर सात साल के बाद मैं ही ट्रेडिंग के अंदर ना रहा तो वो गैप फिल हो भी रहा है तो उससे फर्क क्या पड़ता है। अगर मेरा सारा कैपिटल उस एक ट्रेड में इरोड हो गया जहां पर मैं उस गैप को चेस कर रहा था, उस गैप के फिल होने को चेस कर रहा था और मैंने उसमें काफी सारा लॉस कर दिया, अब अगर वो दस साल के बाद फिल हो भी रहा है, that is of no use to me, right? So ये दो धारणाएं हैं, ये अलग-अलग ऑथर्स हैं जो इसको अलग-अलग नजरों से देखते हैं। And I personally also believe कि गैप का फिल होना है तो जल्दी से हो जाए सो दैट मैं उसको ट्रेड कर पाऊं, मैं उससे पैसे बना पाऊं। यहां पर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे रहा हूं कि कौन सा गैप फिल होता है और उसके फीचर्स क्या हैं। दोस्तों, common gap is one gap जो फिल होता है मोर देन 90% केसेस में ये गैप बहुत ही जल्दी फिल हो जाता है। अब हम इसी गैप को ट्रेड करते हैं और इस गैप का एक सबसे इंपॉर्टेंट फीचर होता है कि गैप क्रिएट होते ही कोशिश करना शुरू कर देता है फिल होने के लिए। दोस्तों, आज हम यहां पर एक trading strategy डिस्कस करने वाले हैं जो प्योरली बेस्ड है गैप ट्रेडिंग पे और हम इसके थ्रू swing trading करेंगे। यहां पर कुछ कंडीशंस है, मैं आपके सामने रख देता हूं और उसके बाद इसको स्विंग में आप यूज करना स्टार्ट करेंगे। आप चाहें तो इसके अंदर कोई अपना एक इंडिकेटर भी अप्लाई कर सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल कोई एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज या सुपर ट्रेंड, अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए। बट मैं जिस फॉर्मेट में आपको स्ट्रेटजी बता रहा हूं, it is more than sufficient for you to trade this strategy as a swing trader. इस स्ट्रेटजी को हम इंट्राडे में यूज नहीं करेंगे, इसको हम अगले कुछ दिनों या कुछ हफ्तों के लिए ट्रेड करने के लिए यूज करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले हम इस trading strategy की कंडीशन को जान लेते हैं। ये कंडीशन क्या है? पहला, हम ऐसे gaps ढूंढेंगे जो लार्ज कैप स्टॉक्स में बने हो। टॉप के 100 स्टॉक्स, 120 स्टॉक्स भी चलेंगे, एज इन जो बड़ी कंपनीज के स्टॉक्स हैं, जो स्टेबल स्टॉक्स हैं, हम ऐसे स्टॉक्स की बात कर रहे हैं। अब अगर एक स्मॉल कैप शेयर 10% गिर गया, ये यहां से ऊपर जाएगा मुझे नहीं मालूम, लेकिन अगर एशियन पेंट्स एक पर्टिकुलर नंबर से ज्यादा गिरता है, और ये नंबर कितना है मैं अभी आपको बता रहा हूं, अगर ये एक पर्टिकुलर नंबर से ज्यादा गिरता है तो यहां से इसके ऊपर जाने के चांसेस बहुत ज्यादा है। तो रूल नंबर वन, हम यहां पर सिर्फ बुलिश ट्रेड्स देख रहे हैं। रूल नंबर टू, हम सिर्फ लार्ज कैप शेयर्स में ट्रेड करेंगे। रूल नंबर थ्री, हम ऐसे लार्ज कैप्स में ट्रेड करेंगे जिनमें आज तीन परसेंट से ज्यादा का Gap down हुआ है। रूल नंबर फोर, आज इसमें नीचे से रिकवरी आई होनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि बुलिश कैंडल ही बने, बुलिश कैंडल बने तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर बुलिश नहीं भी बनती, एक डोजी बन जाती है या रेड बॉडी के साथ नीचे से अच्छी रिकवरी आई हो, ये वाली कैंडल्स भी चलेंगी। तो I repeat, large cap share, swing trading, तीन परसेंट या उसके ऊपर का Gap down और एक बुलिश कैंडल। अगर ऐसा होता है तो ये वाली कैंडल का हाई कटने पर हम बाय करेंगे और इसके नीचे से थोड़ा सा नीचे हम इसका स्टॉप लॉस लगा देंगे, मतलब रीसेंट स्विंग लो, ये मेरा स्टॉप लॉस है। बहुत ही सिंपल स्ट्रेटेजी है, yet very very effective strategy. Let me show you a few examples. दोस्तों यहां तक अगर आपने वीडियो देखी है तो I am very sure आपको ये सब कुछ समझ में आ रहा है और आप इंजॉय भी कर रहे हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म में प्रॉफिटेबल बनने के लिए इसके अलावा बहुत कुछ चाहिए होता है। हर स्टॉक का मूवमेंट अलग होता है, इसीलिए ये स्ट्रेटेजी आप सारे स्टॉक्स में नहीं लगा पाएंगे। You need different approaches for different type of stocks, for different type of products. और इसीलिए मैं लेकर आया हूं Momentum swing trading strategies का एक कोर्स जो upsurge डॉट क्लब पे लाइव है। इस कोर्स में मैंने डिस्कस करी है तीन trading strategies जो आपको एक प्रॉफिटेबल स्विंग और मोमेंटम ट्रेडर बना सकता है, जिसमें हर trading strategy में मैंने बात करी है सही एंट्री पॉइंट की, exit पॉइंट की, स्टॉप लॉस की, टारगेट की, कौन से स्टॉक पे ये स्ट्रेटेजी फिट बैठेगी और कौन से पे नहीं। नॉट जस्ट दिस, इन सारी trading strategies में I have created scanner for you, जिसके थ्रू आप रोज नए स्टॉक्स स्क्रीन कर सकते हैं, शॉर्टलिस्ट कर सकते हैं। तो आज ही upsurge डॉट क्लब के इस कोर्स में एनरोल करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए अब वापस चलकर अपनी स्ट्रेटेजी कंप्लीट करते हैं। लेकिन इस स्ट्रेटेजी को बेटर बनाने के लिए मैं इसमें एक पैरामीटर और ऐड कर सकता हूं आपके लिए, लेकिन अभी के लिए पहले हम प्राइमा फेसी स्ट्रेटेजी को समझने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मुझे चाहिए क्या एक large cap company, let us say Wipro. Wipro में ये Gap down हुआ, ये अप्रोक्सीमेटली साढ़े तीन परसेंट का Gap down था। एज यू कैन सी यहां पर क्लोजिंग हुई कुछ पांच सौ दो रुपए के आसपास और आज की ओपनिंग हुई चार सौ नब्बे रुपए के आसपास। कल की क्लोजिंग हुई थी तकरीबन पांच सौ रुपए से ऊपर, पांच सौ दो, पांच सौ तीन के आसपास, और आज ये Gap down नीचे खुला। अप्रोक्सीमेटली यहां पर आज ये कैंडल मोटा मोटा साढ़े तीन परसेंट के आसपास नीचे बंद हुई है। हमें इसमें कुछ नहीं करना, Gap down दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, मार्केट नीचे से रिकवर हुई है, डोजी तो नहीं बोलूंगा, लेकिन एक काइंड ऑफ रिवर्सल हमें वहां से दिख रहा है। यहां पर कोई सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व नहीं है। अगर ये कैंडल यहां पर नीचे बंद हुई होती, ये कैंडल मेरे किसी काम की नहीं थी, लेकिन क्योंकि बॉटम से रिवर्सल हुआ है इसीलिए, और एनीवेज हम वेट करेंगे इस कैंडल के हाई का ब्रीच होने का कम से कम। This is the minimum entry criteria. इस लेवल को ब्रीच हुए बिना हम बाय नहीं करने वाले। ये लेवल है अप्रोक्सीमेटली 495 के आसपास का। फिलहाल स्टॉक चल रहा है 520 का और ये हाई मार चुका है 540 से ऊपर का। अगर आप इसमें श्योरिटी चाहते हैं तो यहां पर एक सुपर ट्रेंड अप्लाई कर सकते हैं 10,2 का। Let me show you. अगर आप इसमें ज्यादा कंफर्मेशन चाहते हैं, श्योरिटी चाहते हैं, तो यहां पर आप एक सुपर ट्रेंड इंडिकेटर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन थोड़े से एग्रेसिव पैरामीटर 10,2, सो दैट आपको कहीं बाय करने में लेट ना हो जाए। तो यहां पर मैं आपको यह भी दिखा देता हूं। सो यहां पर आपने देखा विप्रो में ये अराउंड 3.5% के आसपास नीचे गया था और यहां पे एक बुलिश काइंड ऑफ, एक रिवर्सल काइंड ऑफ कैंडल बनी हमारी यहां पर। आप चाहें तो उसको यहां पर भी बाय कर सकते थे। If you are a very very conservative trader, if you have a decent level of aggression, तो आप यहां पर इसको बाय कर सकते हैं और ये आपको अच्छा रिटर्न देकर जाएगा। इवन दो अगर आपने यहां पर भी बाय किया होता तो अप्रोक्सीमेटली 515 के आसपास आपने इसको बाय किया और 540-45 के आसपास, 45 के आसपास आपको अच्छा रिटर्न मिल रहा है उसके अंदर। चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं। यहां पर अगेन एक बड़ी कंपनी का शेयर उठाते हैं। ऑल्दो इन बड़ी कंपनीज के शेयर्स में Gap down बहुत ज्यादा आपको देखने को मिलेगा नहीं, बट मैं यहां पर आपको एक इंटरेस्टिंग चीज दिखाऊंगा। कोविड की पीक में भी ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल का शेयर गिर रहा था। यहां पर Gap down होता है, मार्केट नीचे जाती है। ये 23 मार्च नहीं है जब लोअर सर्किट लगा था, ये 13 मार्च है। यहां पर ये स्टॉक क्लोज हुआ अप्रोक्सीमेटली 200 के आसपास और ये ओपन हुआ अप्रोक्सीमेटली 180 रुपए के आसपास। तो 10% के आसपास का आपको Gap down मिलता है, लेकिन मार्केट नीचे जाती रहती है। उसके बाद एंड ऑफ द डे आते आते मार्केट रिकवर कर जाती है। इस लेवल के ऊपर आपको बाय करना था, विच वाज अगेन अप्रोक्सीमेटली 220 रुपए, 220 रुपीज। और उसके बाद रेस्ट इज हिस्ट्री। अगेन इस चीज को याद रखिएगा, 23 मार्च को निफ्टी में लोअर सर्किट लगा था, जबकि ये 13 मार्च का दिन है, मतलब निफ्टी इसके बाद और नीचे गई है, लेकिन ये कैंडल बनते ही इसमें रिकवरी आई है। Let me show you one last case here. यहां पर हम इंफोसिस में देखते हैं, ये Gap down हुआ लेकिन रेड कैंडल बनी, ये Gap down हुआ लेकिन इसका हाई ब्रीच नहीं हुआ, ये Gap down हुआ, बुलिश कैंडल बनी, हाई ब्रीच हुआ, लेकिन इसका मेरा स्विंग लो का छोटा सा स्टॉप लॉस कट गया। तो स्टॉप लॉस कटेंगे आपके, लेकिन क्योंकि लार्ज कैप स्टॉक्स हैं तो स्टॉप लॉस छोटे रहेंगे हमेशा, लेकिन टारगेट्स आपके बहुत बड़े रहेंगे। लुक एट दिस कैंडल, ये एक बहुत ही बड़ा Gap down हुआ, अप्रोक्सीमेटली 8.5% के आसपास का, 10% के आसपास का Gap down था ये वाला। और इंफोसिस में बुलिश कैंडल बनती है and look at this rally. Targets बहुत ही बड़े रहेंगे, स्टॉप लॉसेस बहुत ही छोटे रहेंगे। आज की कैंडल का लो आपका स्टॉप लॉस है, क्योंकि मार्केट ऊपर जा रही थी, Gap down हुई है, तो नियर टर्म का कोई स्विंग लो तो रहा नहीं होगा, इसलिए यही लो आपका स्टॉप लॉस हो गया।
इसके नीचे मार्केट थोड़ी देर सस्टेन करती है, आप एग्जिट कर जाएंगे, लेकिन इसके नीचे जाने के चांसेस बहुत ही कम है। एज यू कैन सी आपको ऐसी कैंडल्स बहुत ही फेवरेबल कैंडल्स है। तो दोस्तों लार्ज कैप में अगर आपको गैप डाउन मिलता है और वहां से उसी दिन रिवर्सल आना शुरू हो जाता है और एक बुलिश कैंडल फॉर्मेशन होती है, this is going to be a very very good trade. This can give you a very good swing trade. So दोस्तों कैसी लगी आपको स्ट्रेटजी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। सो दोस्तों आप इसके बहुत सारे एग्जांपल अपने यहाँ पे चेक कीजिएगा और नेक्स्ट टाइम जब भी आपको कभी लार्ज कैप में आपको गैप डाउन मिलता है और ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है भी, तो आपको ये सोचना है कि यहां पर अगर एक बुलिश कैंडल बनती है तो मैं शायद इसकी एवरेजिंग कर सकता हूं। This should not be seen as a trading और इन्वेस्टमेंट रिकमेंडेशन, only for educational purposes, लेकिन this can help you out a lot of times while the entire world is panicking, while the entire country is panicking, all other traders are panicking, you can accumulate here and make good returns in the future. So दोस्तों आई होप आपको ये पूरी स्ट्रेटजी समझ में आई होगी। एक बार आप इसके सारे रूल्स कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। Thank you so much, see you in the next video, bye bye.